तो यार पिछले कई दिनों से जो है आप लोग देख रहे होंगे कि YouTube पे एक छोटी सी ऑटो रिक्शा जैसी गाड़ी जो है वो छाई हुई है, उसकी प्राइसिंग आ चुकी है और प्राइसिंग जो है वो है पेस जो इसका मॉडल है उसकी प्राइसिंग है सात लाख अट्ठानबे हजार। प्ले जो ये जो बेस मॉडल है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, जो कि आठ लाख का ही पड़ रहा है आपको, सात लाख अट्ठानबे हजार का, नाइन्टी एट थाउजेंड का। उसके बाद जो है प्ले मॉडल है और प्ले मॉडल का प्राइस जो पड़ रहा है वो पड़ रहा है नौ लाख अट्ठाईस हजार रुपये। प्लस जो मॉडल है इसका वो है nine lakh ninety eight thousand, मतलब कि अराउंड दस लाख। तो भाई साहब जो कॉमेट है एमजी की, जिसका लॉन्च जो है पिछले कुछ दिनों में हुआ और काफ़ी समय से मैं सोच रहा था कि इस पे वीडियो बनाऊं, तो बस एक प्राइसिंग का इंतज़ार था, क्योंकि प्राइसिंग सबसे मेन है गाड़ी की। देखिए प्राइसिंग के बिना जो है आप कुछ नहीं कर सकते हैं, तो सारे मॉडल्स की जो है हमें प्राइसिंग अब मिल चुकी है। इसमें एमजी ने एक चीज़ अच्छी कर रखी है कि तीन साल का बाई बैक प्लान है कि तीन साल आप गाड़ी चलाओ और सिक्सटी परसेंट प्राइस के साथ हम आपकी गाड़ी वापस लेंगे। लेकिन वो सारी चीज़ें, वो कंडीशंस, वो टर्म एंड कंडीशंस क्या क्या है, उसमें किस तरीके की गाड़ी होनी चाहिए, क्या उसकी कंडीशन होनी चाहिए, उसके बाद सिक्सटी परसेंट का कैसे मिलेगा, वो तो जब लोग वापस करने जाएंगे तभी पता चलेगा। तो तीन साल बाद की बात नहीं करते हैं अभी, ठीक है, हम प्रेजेंट की बात करेंगे, हम फ्यूचर की बात नहीं करेंगे कि तीन साल बाद क्या होगा। प्रेजेंट की बात करते हैं। गाड़ी का प्राइस जो है वो है आठ लाख से शुरू होकर दस लाख तक, जैसा कि मैंने आपको बताया, और तीन मॉडल इस पे आने वाले हैं MG Comet पे। मैं अगर एक आम आदमी की तरह सोचूं, मतलब कि एक मिडिल क्लास मैन की तरह अगर मैं सोचूं और उसके बाद मैं अपने व्यूज दूं, तो मेरे लिए वो गाड़ी किसी काम की नहीं है। क्यों नहीं है, चलिए मैं बताता हूं आपको कि मेरे लिए मुझे वो गाड़ी क्यों सही नहीं लगी। देखिए, सही और गलत, वैल्यू फॉर मनी, हर चीज उसकी प्राइसिंग में होती है। मैं आपको साफ साफ बात बताऊं, हमें जो मिडिल क्लास लोग हैं, हमें सबसे पहला जो दिक्कत होती है प्राइस की होती है, ठीक है। हम सपने सबके होते हैं हर चीज़ लेने के, हर चीज़ कोई लेना चाहता है। कुछ लोग अपने दिल को मार लेते हैं, कुछ अपने सपनों को लोन लेके पूरा कर लेते हैं। और प्राइसिंग इस गाड़ी की बहुत ही ज़्यादा, मतलब ओवर प्राइस मुझे लगी गाड़ी, क्योंकि इस रेंज पे आपको एक प्रॉपर कार टियागो मिल जाती है ईवी, और टियागो ईवी एक प्रॉपर कार है, मतलब कि भाई साहब उसमें आपको बैठने का एक फील पूरा का पूरा एक पूरी कार का आएगा। जबकि इस गाड़ी पे बिल्कुल छोटे से टायर, इसका प्राइस जो मैं बोल रहा था आपको कि दस लाख रुपए, टॉप मॉडल जो है वो नौ लाख अट्ठानबे हजार रुपए का है। दस लाख रुपए जो है एक छोटे से डब्बे के लिए, छोटी सी डब्बा जैसी, ठीक है, जिसमें मतलब पीछे बैठने की तो जगह ही नहीं है उसको में। हम लोग बहुत क्रिटिसाइज करते हैं सेवन सीटर्स कार को कि उनकी जो थर्ड रो है उसमें स्पेस नहीं होता, उससे भी कम स्पेस है पीछे, बिल्कुल मतलब बहुत ही कॉम्पैक्ट सी सीट है। कोई ऑफिस जाने के लिए इसको ले भी ले, ठीक है, तो उसको उसी रूट पे उस गाड़ी को चलाना है, उसके बाद घर आके वो गाड़ी उसको रखनी पड़ेगी, उसके बाद अपनी वो दूसरी गाड़ी लेके जाएगा, उसके बाद ही जो है वो जो है दूसरी गाड़ी। तो मतलब इस तरीके से जो रेंज है वो भी काफी कम है, मतलब ईवी के लिए यार एक ऑटो रिक्शा वाली रेंज और ई रिक्शा आता है उस तरीके से तो मेरे को मतलब एक मेरे अंदर का जो व्यूज़ है मैं सिर्फ वही आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो कमी क्या है देखिए, सबसे पहली चीज़ जो मैंने बोली, एक तो प्राइसिंग। दस लाख रुपए लगा के, दस लाख रुपए बहुत बड़ा अमाउंट होता है। दस लाख रुपए कमाने में एक आम आदमी की जिंदगी निकल जाती है दस लाख रुपए कैश में गाड़ी लेने में। लोन से तो हर किसी के सपने प्यार से पूरे हो जाते हैं, लेकिन कैश में दस लाख रुपए की गाड़ी लेने के लिए दस साल लग जाते हैं, दस साल, ठीक है, एक आम आदमी को, तब जाके, और दस साल लेके फिर वो इस गाड़ी में लगा ले, तो ये बिल्कुल सेंसिबल मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता जो डिसीजन होगा। साथ में जो है रेंज की बात मैंने आपको बोली, उसके बाद जो मैं बोलूँ आपको एक लिमिटेशन ये भी है कि ये वही ले सकता है जो घर में इसको चार्ज कर सके, जिसके पास जो है ऐसी पार्किंग हो जहां पर को वो अपना चार्जिंग कर सके। जिसके पास पार्किंग नहीं है ढंग से, ठीक है, या जो बहुत बड़े फ्लैट में रहता है जहां पर को बेसमेंट में अगर पार्किंग है और वहां पर चार्जिंग का ऑप्शन नहीं है, तो वो भी इस गाड़ी को लेके करेगा क्या। तो एमजी ने काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट बनाया। देखिए प्रोडक्ट को मैं बुरा नहीं कहूँगा, प्रोडक्ट वो मतलब एक तरीके से बहुत ही प्रैक्टिकल प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट में कोई कमी नहीं है। मतलब एक तरीके से हम अगर उसको देखें कि अगर किसी को ऑफिस ऑफिस जाना है और अपना रोज़मर्रा के कामों को करना है तो छोटी सी और सिंगल चलता है, दो जने चलते हैं, तो उस हिसाब से अपना काम वाम करके वो फटाफट जो है आ सकते हैं आराम से। लेकिन कुछ कमियां हैं, जैसे कि पैसा, मेरे हिसाब से तो यार चार पाँच लाख रुपए की होती तो कुछ टक्कर दे पाती, लेकिन जो अमाउंट है वो काफ़ी ज़्यादा है। और secondary as a secondary car कोई ले सकता है उसको, साथ में रेंज भी काफ़ी कम है, तो बहुत परेशानी जो है दिक्कतें आने वाली हैं। ऊपर से वो जो एक ऑटो रिक्शा टाइप वाला जो फील है गाड़ी का, छोटी सी एक बंद एक अच्छा लग्जूरियस ऑटो रिक्शा एसी वाला, वो वाला जो फील है वो उसमें है। तो मेरी तरफ से तो ये रिव्यूज़ हैं MG Comet के लिए, ठीक है। और इसके साथ साथ उसके प्लस पॉइंट की भी बात कर, मैंने आपको बता दी है कि बहुत ही कॉम्पैक्ट है, बहुत इजी टू ड्राइव है, साथ में आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं, इजी टू पार्क है। और जैसे कोई घर में कोई फीमेल है और मतलब एक मिडिल क्लास तो नहीं कहूँगा मैं, अपर मिडिल क्लास है, कोई फीमेल है या कोई लड़के वड़के छोटे बच्चे हैं बीस पच्चीस साल के जिनको ट्यूशन जाना है साथ में, या बाजार सब्जी लेने जाना होता है, ये सब करना होता है, तो इस तरीके एक घरेलू गाड़ी है, मतलब घरेलू काम करने के लिए ये गाड़ी जो है सही है, या ऑफिस जाने के लिए अपना रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, जो कि अच्छी खासी हैंडसम सैलरी जो लोग लेते हैं और उनके पास दो गाड़ियां हैं कि मतलब भैया एक गाड़ी से जो है हम कहीं घूमने चले जाएंगे, लंबा अगर जाना होगा, हाईवे हिट करना होगा, क्योंकि उससे हाईवे तो हम जा नहीं सकते, वो तो सिर्फ एक डेली कम्यूट की अपनी एक सिटी कार है, ठीक है। पहाड़ों पे ईवी कोई सक्सेस है नहीं, ईवी इसलिए सक्सेस नहीं है पहाड़ों पे कि भैया देखिए रेंज बहुत कम हो जाती है, हम जितना ज़्यादा एक्सेलरेशन देते हैं उतनी कम रेंज हो जाती है ईवी की, तो इसलिए वो भी जो है एक सेंसेबल वो नहीं बनता है। तो लास्ट में आज सिर्फ आपको कंक्लूजन बताऊंगा कि प्राइसिंग ने थोड़ा सा जो है दिल खट्टा करा है। वो छोटी सी गाड़ी के लिए दस लाख रुपए देना थोड़ा सा मिडिल क्लास के लिए टफ होगा। अपर मिडिल क्लास जैसा मैंने बोला कि जो बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं, जिनकी इनकम ज़्यादा है, तो उनके, उन लोगों के लिए सही है कि भैया अपना सामान वामान लेना, एक शॉपिंग करने के लिए जो है एक फैंसी सी कार लेके जाओ और आ जाओ। बट जैसा मैंने बोला कि मेहनत की कमाई अगर आपका है आपकी और आपको दस साल लग जाते हैं, दस साल, दस लाख रुपए जोड़ने में, तो थोड़ा सा टफ है ये वाला सीन। और मतलब एक तरीके से गाड़ी लेने के लिए जोड़ने के लिए पैसा तो आदमी ज़्यादा भी कमा सकता है, लेकिन ये थोड़ा ना कि दस साल में जितना कमाया वो सब गाड़ी में डाल दे। उसके अलावा जो एक एक्सपेंडिचर है आपका, वो वाली बात है। अदरवाइज लोन लेके तो सेंसेबल नहीं है, क्योंकि जो पैसा आप बचाएंगे पेट्रोल में वो सब आपकी लोन की किस्तों में, लोन के ब्याज में चले जाएगा। तो कैश में जो उठाना चाहे तो उठा लो भैया, कोई बात नहीं। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep blessed, bye bye.